हेलो फ्रेंड्स, तो आइए monster anime का एक्सप्लेनेशन कंटिन्यू करते हैं। तो अब होता क्या है, जो आना होती है वो पहुंच जाती है थ्री फ्रॉग नाम वाली बिल्डिंग में, जहां पे उसको अपना पास्ट याद आता है, जिसके बाद उसकी हालत खराब हो जाती है। इसके बाद वो पहुंच जाती है रेड रोज मेंशन में, वहां पे भी उसे अपना जो पास्ट होता है वो याद आता है, जिसके बाद उसकी हालत और ज्यादा खराब हो जाती है। तो डीटर बोलता है कि अब हम लोग यहां नहीं रुकेंगे, अब हम लोग वापस रिच वैन यानी कि मुनीच में चले जाएंगे। जब वो मुनीच में जाती है तो अब जो आना होती है वो अपने ऊपर एक एक्सपेरिमेंट कराना चाह रही होती है। वो बोलती है कि मुझे हिप्नोटाइज कर दो, शायद मेरी याददाश्त वापस आ जाए। तो जो डॉक्टर गीलन होते हैं वो उसे हिप्नोटाइज कर देते हैं, जिसके बाद थोड़ा सा वो मिसबिहेव करती है, लेकिन जो उसकी याददाश्त होती है वो वापस आ जाती है। इधर जो tenma होता है वो पीटर कापेक का पीछा करने वाला होता है, लेकिन उसके पीछे पुलिस पड़ जाती है, जिसके बाद वो भागना शुरू करता है। वो गलियों में भागता है और अपना एक्सीडेंट जो है करवा बैठता है। जिस बंदे ने उसका एक्सीडेंट किया होता है उसका नाम होता है मिलान। अब मिलान जो है tenma को अपने घर में लेके जाता है। तो जो tenma होता है वो उसे घर पे देखता है कि पीटर कार्पेक की फोटो लगी है, बहुत सारी पीटर कापेक की फोटो लगी है। इसके बाद मिलान उसे बताता है कि जो पीटर कापेक है वो मेरा फ्रेंड है, मैं ही वो हूं जो पीटर कापेक को पैराग में लेके आया। इसके बाद वो बताता है कि उसने यहां पे क्या किया। उसने लोगों को, बच्चों को कुछ बुक पढ़ के सुनाई। शुरुआत में तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन बाद में बच्चों ने सुसाइड करनी शुरू कर दी और हद तो तब हो गई जब बच्चों ने एक दूसरे को जान से मारना शुरू कर दिया। जिसके बाद जो, जो मिलान होता है वो बोलता है कि मैं जो हूं पीटर कापेक को मार दूंगा। मिलान के साथ कुछ लोग भी रह रहे होते हैं जिनके फैमिली मेंबर्स को पीटर कापेक ने मरवा दिया होता है। अब जो मिलान होता है वो सीधा पहुंच जाता है पीटर कार्पेक को मारने के लिए, लेकिन जो उसके बॉडीगार्ड होते हैं वो उसे बचा लेते हैं और मिलान की वहां पे मौत हो जाती है। अब जो डॉक्टर गीलन थे वो कुछ खूनियों से पूछताछ करते हैं, तो उसको एक बात पता पड़ती है कि जॉन किसी के लिए वैम्पायर था, किसी के लिए एलियन था और किसी के लिए कुछ था, लेकिन एक बात कॉमन थी और वो बात ये थी कि जॉन किसी से बात नहीं करता था। जॉन को जिसको भी मरवाना होता था बस वो जाता था उनके पास और मिट्टी में उसका नाम लिख देता था, जिसके बाद खून ही उसका खून कर देते थे। अब आपको बेबी दिखाया जाएगा। बेबी को अब खौफ सताने लगता है। बात यह होती है कि बेबी और पीटर कापेक को यह लगता है कि जॉन हमारे हिसाब से खून कर रहा है, लेकिन अब जॉन ने अपनी मर्जी से एक खून कर दिया होता है, जिसके बाद बेबी को लगता है कि अब वो हमारे हाथों में नहीं है। अब बेबी एक लड़की के साथ घूमता है, दिन भर घूमता है, उसे अपने होटल रूम में ले जाता है और उसके बाद बेबी का खून हो जाता है। अब पीटर कापेक के पास फोन आता है कि बेबी का खून हो चुका है, जिसके बाद पीटर कापेक एकदम खौफ में आ जाता है। वो अपने घर के लिए निकलता है तो इतना ज्यादा खौफ उसके अंदर भरा होता है कि जो उसके बॉडीगार्ड होते हैं उसमें से एक बॉडीगार्ड अपनी जेब से लाइटर निकाल रहा होता है, तो उसे लगता है कि ये बंदूक निकाल रहा है और वो अपने दोनों बॉडीगार्ड को मार देता है। इसके बाद वो अपने घर पहुंचता है और घर में उसकी मुलाकात होती है जॉन से।
पीटर जॉन से बोलता है कि प्लान मेरे हिसाब से चल रहा है, लेकिन जो जॉन होता है वो बोलता है कि प्लान तो मेरे हिसाब से चल रहा है। जॉन बोलता है कि monster मेरे अंदर नहीं है, monster तो बाहर है और वो जिंदा है और उसका नाम है फ्रेंच बोनापार्ट। इधर आना को लेने के लिए पीटर के साथी पहुंच जाते हैं। अब हम लोग को दिखाई जाती है ईवा। ईवा जॉन के दोस्त को धर लेती है, कनपट्टी पे गोली मारती है और पूछती है कि ये बताओ जॉन कहाँ पे है। इसके बाद जो पीटर का दोस्त होता है वो बताता है कि मुझे नहीं पता जॉन कहाँ पे है, लेकिन हाँ मैं जॉन को एक तरीके से जानता हूं, और वो बताता है कि वो उसे कैसे जानता है। दोस्तों जब किंडर हाई 511 में बच्चे एक दूसरे को मार रहे थे तब जॉन ने उस बंदे को बचाया होता है। अब वहां पे tenma भी आ जाता है और जो जॉन का दोस्त होता है वो ईवा को कुछ नहीं बताता, लेकिन वो tenma को बता देता है कि जॉन कहां पे है। इधर जो पीटर होता है वो आना को लेकर जॉन के पास जा रहा होता है। अब वो बताता है एक्सपेरिमेंट के बारे में, तो वो बताता है कि फ्रेंच बोनापार्ट ने 50 कपल्स को चुना था जिसमें तुम्हारी मम्मी और तुम्हारे पापा भी थे। इसके बाद दोस्तों होता क्या है, जो जॉन के मॉम और डैड होते हैं वो फैसला करते हैं कि हम यहां से भाग जाएंगे, लेकिन जब वो भागते हैं तो इनको जो है धर लिया जाता है। अब इनकी मम्मी और पापा को अलग कर दिया जाता है और आपको पता है कि पापा को जो है मार दिया जाता है क्योंकि एक्सपेरिमेंट था तो एक का तो मरना तय है। जिसके बाद जो जॉन की मॉम होती है वो बोलती है कि मेरा ब-, मेरा जो बदला है वो तुमसे मेरा बच्चा लेगा। अब जो है जॉन और आना का जन्म होता है, जिसके बाद फ्रेंच बोनापार्ट दोनों की हिस्ट्री लिख देता है और आपको पता ही है फिर बुक पूरी जो है बुक गवाह है, monster बुक आप देख लो, बिल्कुल जॉन को बता देगी आपको। अब दोस्तों जो जॉन और आना होते हैं वो दोनों आमने सामने होते हैं, तो आना को अब अपना जो पास्ट होता है वो याद आ जाता है, बिल्कुल करेक्ट याद आता है कि रेड रोज मेंशन में अभी तक आपको बताया जाएगा कि वहां पे जॉन था, लेकिन वहां पे आना थी। आना वहां से भागी थी और अपने घर गई थी जहां पे उसको जॉन मिलता है। अब जो जॉन और आना होते हैं वो पराग से भागते हैं और एक कपल से मुलाकात करते हैं, लेकिन दोस्तों ये जिस भी कपल के पास जाके रुकते हैं या फिर जिससे भी ये मिलते हैं उनको जो है मार दिया जाता है। इसके बाद जॉन जो है वहां से चला जाता है और जो tenma होता है वो आना के पास चला जाता है और उसे जो है थोड़ा सा संभालता है। इधर जो पीटर होता है उसका अब खून हो चुका होता है। अब जॉन जो है पहुंच जाता है फ्रेंच बोनापार्ट के बेटे के पास और वहां उसे मार देता है। अब इधर जो lunge होता है, lunge पहुंच जाता है रोइन हाइम्स में और वो वहां पे खोजबीन करना शुरू कर देता है। वहीं पे ग्रीमर भी पहुंच चुका है रोइन हाइम्स में। अब ये दोनों मुलाकात करते हैं और इनका मेन टारगेट होता है फ्रेंच बोनापार्ट को ढूंढने का, और ये लोग उसे ढूंढ भी निकालते हैं। ये दोनों जिस होटल में रुके होते हैं उसी का मालिक होता है फ्रेंच बोनापार्ट। इधर दोस्तों वहां पे लोगों ने एक दूसरे को मारना भी शुरू कर दिया है और जो फ्रेंच बोनापार्ट का रियल नेम है वो है क्लाउस पॉप। इधर दोस्तों वहां पे रॉबर्ट भी है। इधर पीछे से tenma भी रुइंसहाइम में पहुंच जाता है। अब पूरा केस जो है रुइंसहाइम में चलेगा और वहीं पे स्टोरी खत्म हो जाएगी। दोस्तों मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।